हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी और आसानी से बनने वाली बंगाली मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे कहते हैं kachagolla। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है। ना तो इसमें हमें चाशनी बनानी है, ना मावा लेना है और ना ही आपको इसे किचन में खड़े होकर घंटों तक पकाना है। फटाफट से 10 मिनट में बनने वाली बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मिठाई है ये। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर 300 ग्राम पनीर लिया है। वैसे तो ट्रेडिशनली इसे छेने से बनाया जाता है, यानी उसके लिए आपको दूध को पहले उबालना होता है, फिर दूध को फाड़ कर उसका छेना तैयार करते हैं और तब आप kachagolla बनाते हैं। लेकिन आज हम इसे इंस्टेंट बनाने वाले हैं, तो मैंने यहाँ पर रेडीमेड यानी बाज़ार से ही पनीर ले लिया है और इसको हम बिल्कुल बारीक वाले ग्रेटर से इस तरीके से ग्रेट करेंगे। आप इसे ग्राइंडर जार में ना चलाएं, वरना ये बिल्कुल हलवा सा बन जाएगा और इससे मिठाई बनाना आपको थोड़ा सा मुश्किल पड़ सकता है। लेकिन बाज़ार का जो पैकेट वाला पनीर होता है वो थोड़ा सा हार्ड होता है, उसको आप ग्राइंडर जार में पीस कर इससे ये kachagolla तैयार कर सकते हैं। पर क्योंकि मैंने हलवाई से ही पनीर लिया है तो मैं इसे बिल्कुल बारीक वाले ग्रेटर से इस तरीके से ग्रेट कर लूँगी। और अब आप इसे हाथ से ही 2 से 3 मिनट के लिए अच्छे से मैश कर लीजिए। ये देखिए हमने इसे बिल्कुल अच्छे से मैश कर लिया है। मुश्किल से 2 से 3 मिनट लगेंगे और ये देखिए एकदम अच्छे से स्मूथ हो गया है ये पनीर। और अब हम इसे 2 भागों में बांट देंगे। एक भाग लेंगे और इसे कढ़ाई में डाल देंगे और इसके साथ ही हम इसमें डाल रहे हैं 1/4 कप कंडेंस मिल्क। ये घर का बना हुआ कंडेंस मिल्क है। कंडेंस मिल्क की रेसिपी मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, वो भी 2 तरीके से, इंस्टेंट और साथ ही जो दूध को उबाल कर बनाया जाता है उस तरीके से। दोनों की ही रेसिपी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। लेकिन अगर आप कंडेंस मिल्क नहीं डालना चाहते तो आप यहाँ पर 1/4 कप मिल्क पाउडर डाल दीजिए और आगे जो हम पाउडर शुगर डालेंगे तो वहाँ पर आप पाउडर शुगर की क्वांटिटी 2 चम्मच बढ़ा दीजिए। कंडेंस मिल्क डालने के बाद हम इसे अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। और अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ 2 चम्मच पाउडर शुगर। जैसे मैं यहाँ पर 2 चम्मच पाउडर शुगर डाल रही हूँ, अगर आप मिल्क पाउडर डाल रहे हैं तो आप यहाँ पर 4 चम्मच पाउडर शुगर डाल दीजिए और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसे गैस पर रख देंगे और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हम इसे थोड़ा सा पका लेंगे। ये देखिए स्टार्टिंग में आपको लगेगा कि ये तो मिक्सचर बिल्कुल पतला हो गया है, क्योंकि हमने जो चीनी डाली थी, अगर आप चीनी को गर्म करते हैं तो वो अपना पानी छोड़ देती है, इसकी वजह से ये मिक्सचर आपको बिल्कुल पतला लगेगा। लेकिन कोई बात नहीं, धीरे-धीरे जैसे जैसे आप इसे पकाते जाएंगे ना तो ये धीरे-धीरे गाढ़ा होता जाएगा, यानी थिक हो जाएगा। बस गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे क्योंकि इस मिक्सचर का हमें कलर चेंज नहीं करना है, बस इसको हल्का सा थिक करना है। हमें इस मिक्सचर को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि अगर आप ज़्यादा पकाएंगे तो पनीर हार्ड हो सकता है। इसे हल्का सा सॉफ्ट ही रखेंगे, बस हल्का सा थिक हो जाए उतने तक आपको इसको पकाना है। ये देखिए बस 5 से 6 मिनट लगे हैं, मैंने इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाया है और ये जो मिक्सचर है थोड़ा सा थिक हो गया है और हल्का सा शाइनी भी हो गया है। देख सकते हैं इसके ऊपर हल्की सी शाइन आ गई है।
तो बस ये मिक्सचर तैयार है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब हम इसे इसी प्लेट में ही निकाल लेंगे और इसे पहले थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम इसे दूसरे पनीर के साथ मिक्स करेंगे। गरम गरम को आप मिक्स ना करें। और ये देखिए जब हल्का सा ये गुनगुना है यानी हल्का सा ल्यूक वार्म हो चुका है तो अब हम इसे दूसरे पनीर के साथ मिक्स कर देंगे और इन दोनों को ही अच्छे से एक बार दोबारा से मिक्स कर लेंगे। और इसमें मुझे मीठा थोड़ा सा कम लग रहा है तो मैं इसमें एक चम्मच पाउडर शुगर और डाल रही हूँ। पहले हमने दो चम्मच पाउडर शुगर डाला था और एक अब डाला है, यानी टोटल हमने इसमें तीन चम्मच पाउडर शुगर डाल दिया है। वैसे मीठा इसमें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। और अगर आपको लगे कि मिक्सचर थोड़ा सा पतला हो गया है तो हम इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं। ये देखिए मैंने इसे 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख दिया था और ये पनीर इसमें अच्छे से सेट हो गया है। अब इसमें थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल देंगे। एक चौथाई छोटी चम्मच से भी थोड़ा सा कम डाला है और इसमें दो से तीन बूंद केवड़ा एसेंस की डाल देंगे। केवड़ा एसेंस डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो रोज़ वाटर डाल सकते हैं या फिर इन दोनों के बिना भी इसे बना सकते हैं। इलायची पाउडर को हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस मिठाई को बनाना इतना आसान है कि अगर आप बिगनर हैं या आपको कुकिंग नहीं आती है तब भी आप इसे ट्राई कर सकते हैं और आप इसे आसानी से बना सकते हैं। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब इसका एक लॉग बना देंगे इस तरीके से और इसे रोल कर लेंगे और इसे छोटे-छोटे पोर्शंस में काट लेंगे इस तरीके से। हैं जितना बड़ा आप साइज़ बनाना चाहते हैं उतने ही पोर्शन आप इसमें से कट कर सकते हैं। ये देखिए अब इसमें से एक छोटा सा पोर्शन लेंगे, इसे हाथ के बीच रोल कर लेंगे। और अब मैंने यहाँ पर मिक्सिंग बोल में मिल्क पाउडर लिया है। मिल्क पाउडर से हम इन काचा गोला को कोट कर लेंगे। अगर आप मिल्क पाउडर नहीं डालना चाहते तो आप यहाँ पर मावा को ग्रेट करके ले सकते हैं या फिर डेसिकेटेड कोकोनट यानी जो नारियल का चूरा होता है वो भी ले सकते हैं, यानी उससे भी आप काचा गोला को कोट कर सकते हैं। मैं आज इसे मिल्क पाउडर से कोट कर रही हूँ। यहाँ पर हमने कि काचा गोला की बोल बना ली है और इसे मिल्क पाउडर में इस तरीके से कोट कर लेंगे। ये देखिए कितनी मज़ेदार है, बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है फ्रेंड्स। ये मतलब अगर आपने इसे एक बार बना लिया ना तो आपकी फैमिली में दोबारा बनाने की डिमांड ज़रूर आएगी। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, बनाने में बेहद आसान और खाने में इतनी ज़्यादा टेस्टी कि मुंह में जाते ही घुल जाएगी। और अगर आपने इसका एक पीस खा लिया ना तो दूसरा पीस खाने से आप अपने आप को रोक नहीं पाएंगे, इतनी ज़्यादा शानदार बनती है। ये देखिए लग रही है ना एकदम टेस्टी, बहुत ज़्यादा टेस्टी है फ्रेंड्स ये। आप इसे रक्षाबंधन पर, दिवाली पर, होली पर, किसी भी खास त्यौहार पर बना सकते हैं। ये सबको बेहद पसंद आने वाली है। तो फ्रेंड्स मैं तो इसे एंजॉय कर रही हूँ, इसका टेस्ट बेहद शानदार है। आप भी इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ ट्राई करने के बाद पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें इसी तरह की और नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। और अब फिर मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.